Hello friends, welcome to my channel all about jobs में। फ्रेंड्स, NFC की तरफ से एक बहुत ही अच्छे रिक्रूटमेंट के लिए नोटिफिकेशन निकल के आया है, जिसमें बी बीटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी एग्जामिनेशन नहीं रखा गया है, डायरेक्ट इंटरव्यू होगा। इसमें आपको सैलरी 67,700 पर मंथ मिल जाएगी। इसमें ऑल ओवर इंडिया किसी भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो मैं इस वीडियो में डिटेल्स नोटिफिकेशन के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ कि कौन सी पोस्ट निकल के आया है, उसके बाद एलिजिबिलिटी क्या रखा गया है, selection procedure and application procedure क्या होने वाली है। तो हर एक चीज़ एक एक करके डिटेल्स में डिस्कस करूंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन अच्छे समझ में आ जाए। तो नेक्स्ट चलते हैं Official Notification की तरफ। तो फ्रेंड्स, यही इसका Official Notification जो आप लोग देख पा रहे हो कि Nuclear Fuel Complex की तरफ से आया है। तो फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किए हो तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा LIKE करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो स्टार्ट करते डिटेल्स नोटिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट ऑफ ऑल ये एक परमानेंट जॉब है, कोई कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब नहीं है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं डिटेल्स पोस्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट है technical officer D software developer के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 2 है। इसमें आपको salary 67,700 plus allowances per month मिल जाएगी। मैक्सिमम एज लिमिट 40 ईयर्स तक रखा गया है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग computer science engineering, information technology, electronics and instrumentation engineering, electrical and electronics engineering में से 4 साल का बी टेक करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और इसमें अप्लाई करने के लिए आपके बी टेक में मिनिमम 60% मार्क्स होनी चाहिए और उसके साथ मिनिमम 4 साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट पोस्ट है technical officer D IT infrastructure and cyber security के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 2 है, जिसमें आपको salary 67,700 plus allowances per month मिल जाएगी। मैक्सिमम एज लिमिट 40 ईयर्स तक रखा गया है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग computer science engineering, information technology, electronics and communication engineering, electronics and instrumentation engineering, electrical and electronics engineering में से 4 साल का बी टेक करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो और उसके साथ मिनिमम 4 साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें तो नेक्स्ट पोस्ट है technical officer D IT infrastructure के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 1 है। इसमें आपको salary 67,700 plus allowances per month मिल जाएगी। मैक्सिमम एज लिमिट 40 ईयर्स तक रखा गया है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग computer science engineering, information technology, electronics and communication engineering, electronics and instrumentation engineering और इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में से 4 साल का बी टेक करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और इसमें अप्लाई करने के लिए आपके बी टेक में मिनिमम 60% मार्क्स होनी चाहिए और उसके साथ मिनिमम 4 साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट फ्रेंड्स, हर एक पोस्ट के लिए एक्सपीरियंस का डिटेल्स यहीं पे मेंशन किया हुआ है, तो आप लोग आपके हिसाब से उसका डिटेल्स चेक कर लेना। उसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप लोग S C, S T, O B C और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो तो उन लोगों को as per government norms age relaxation मिल जाएगी। जैसे एस सी, एस टी कैंडिडेट के लिए 5 साल का, ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 साल का और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 10 इयर्स का एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगी। बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बारे में।
तो फ्रेंड्स सिलेक्शन प्रोसीड्योर में आपके क्वालिफिकेशन और आपके एक्सपीरियंस के ऊपर डिपेंड करके आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। अगर आप लोग इसमें शॉर्टलिस्ट होते हो तो उसके बाद आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अगर आप लोग इंटरव्यू में क्वालिफाई कर जाते हो तो उसके बाद आपका सिलेक्शन यहीं पे हो जाएगी। बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ी के बारे में। तो फ्रेंड्स यहीं पे जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए एप्लीकेशन फ़ी फाइव हंड्रेड रुपीज़ रखा गया है। एप्लीकेशन फ़ी आप लोगों को डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू पे सबमिट करना होगा। डिमांड ड्राफ्ट का डिटेल्स यहीं पे मेंशन किया हुआ है, तो आप लोग आपके हिसाब से उसका डिटेल्स चेक कर लेना। और S C, S T, P W D, ex serviceman और वुमेन कैंडिडेट के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रखा गया है, कम्प्लीटली फ्री है उन लोगों के लिए। बात कर लेते हैं जॉब लोकेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स यहीं पे आपका जॉब लोकेशन हैदराबाद पे रहेगी। नेक्स्ट फ्रेंड्स अगर आप लोग S C S T candidate हो, अगर आप लोग इंटरव्यू देने के लिए जाते हो तो उस टाइम आपको ट्रैवलिंग अलाउंस वगैरह भी प्रोवाइड किया जाएगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एप्लीकेशन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स एप्लीकेशन प्रोसीड्योर यहीं पे ऑफलाइन रखा गया है। इसका जो एक ऑफिशियल ऑफलाइन फॉर्म है जिसको आपको अच्छे से फिल करना होगा और फिल करने के बाद उसके साथ आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस का मार्कशीट्स और सर्टिफिकेट्स है उसका सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी, उसके अलावा आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी, उसके साथ अगर आप लोग S C S T OBC candidate हो तो उन लोगों के लिए कास्ट सर्टिफिकेट का self attested photocopy, EWS candidate के लिए इनकम सर्टिफिकेट का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी और अगर आप लोग एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हो तो उस केस में डिस्चार्ज सर्टिफिकेट का कॉपी, उसके साथ अगर आप लोग किसी भी गवर्नमेंट या तो पीएसयू वगैरह में काम कर रहे हो तो उस केस में आपका नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट का कॉपी, उसके साथ आपका जो डिमांड ड्राफ्ट का रिसिप्ट है उसका कॉपी, ये सब डॉक्यूमेंट्स का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज आपको उस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच करके एक एनवेलप बनानी पड़ेगी और उस एनवेलप के ऊपर आपको मेंशन करना होगा कि application for the post of technical officer D within bracket post का नेम और उसके बाद post code then against advertisement number N F C slash zero two slash two thousand twenty two. ये मेंशन करने के बाद आपको उस एनवेलप को इसका जो ऑफिशियल एड्रेस यहीं पे मेंशन किया हुआ है आपको उसी एड्रेस पे सेकेंड अप्रैल 2022 से पहले स्पीड पोस्ट या तो रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू पे सेंड करना होगा। तो फ्रेंड्स यही इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन। नेक्स्ट मैं आप लोगों को ऑफलाइन फॉर्म दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स यही इसका ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जिसमें फर्स्ट आप लोग जो भी पर्टिकुलर पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो उसका नेम आपको यहीं पे मेंशन करना होगा। नेक्स्ट आपको पोस्ट कोड मेंशन करना है। उसके बाद आपको एक recent colour passport size photograph यहीं पे अटैच करना होगा। नेक्स्ट आपको आपका नेम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका एज यहीं पे फिल करना होगा। उसके बाद आपको आपका gender, father's name, mother's name, nationality, religion, आपका कैटेगरी यहीं पे मेंशन करना होगा। उसके बाद आपको आपका मैरिटल स्टेटस, हाइट, वेट, उसके बाद अगर आप लोग पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो तो उसका डिटेल्स आप लोग यहीं पे फिल कर सकते हो। उसके बाद अगर आप लोग एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हो तो उसका डिटेल्स आप लोग यहीं पे फिल कर सकते हो। नेक्स्ट आपको आपका लैंग्वेजेस का डिटेल्स यहीं पे फिल करना होगा। उसके बाद आपको आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस और permanent address with email ID and mobile number आपको फिल करना है। नेक्स्ट आपको आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का डिटेल्स आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पे फिल करना होगा। उसके बाद आपको आपको एक्सपीरियंस का डिटेल्स यहीं पे फिल करना होगा। उसके बाद अगर आपके पास कोई भी रेफरेंस वगैरह है तो उसका डिटेल्स आप लोग यहीं पे फिल कर सकते हो। नेक्स्ट आपको आपका डिमांड ड्राफ्ट का जो डिटेल्स है उसका डिटेल्स आप लोग को यहीं पे फिल करना है। और उसके बाद आप लोग इस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ जो भी डॉक्यूमेंट्स का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज अटैच करोगे उसके पास में आप लोगों को टिक मार्क मारना है। ये सब इन्फॉर्मेशन आपको अच्छे से फिल करने के बाद इसके साथ जो डॉक्यूमेंट्स में ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ उस डॉक्यूमेंट्स का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज आपको अटैच करके एक एनवेलप बना के इसका जो ऑफिशियल एड्रेस यहीं पे मेंशन किया हुआ है आपको उसी एड्रेस पे सेकेंड अप्रैल 2022 से पहले स्पीड पोस्ट या तो रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू पे सेंड करना होगा। तो फ्रेंड्स यही इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन और फॉर्म फिलअप का डिटेल्स में इस Official Notification और एप्लीकेशन फॉर्म का पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किए हो तो जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि मैं जो भी वीडियोस बना के यूट्यूब में अपलोड करता हूँ उसका लिंक वगैरह मैं वहाँ पे शेयर कर देता हूँ। अगर आप लोग कोई भी नोटिफिकेशन यहीं पे मिस कर देते हो तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से चेकआउट कर सकते हो। उसके अलावा जॉब के रिलेटेड अगर कोई भी न्यूज़ है तो इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ और आगे भी शेयर करता रहूँगा। और उसके साथ एग्जाम का सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ। तो अभी कभी हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाए, आप लोगों को भी फायदा मिलेगा। और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी। आप लोगों में से कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर रहे हो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और अगर आपका कोई भी डाउट्स है तो क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किए हो तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा LIKE करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जॉब नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।